नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहल नमबर पाच हिबिसकस टी यह दिमाग को शांत और शरीर को एनरजी देने वाली होती है शाम के समय पीने से इससे सबसे बेस्ट माना जाता है यह बाजार में आसने से मिल जाती है नमबर चार माचा टी यह चाय जापान में अधिक पी जाती है पिछल दो से तीन सालों में यह चाय पूरी दुनिया में पी जाने लगी है सेलिब्रेशिस और स्पोर्ट्स परसन इसे पीना पसंद करते हैं इसमें ऐसे पोशन दतो होते हैं जिसके कारण यह सेहत दिमाग को बूस्ट करने का काम करती है और शरीर को एनरजी देती है नमबर तिन बारले टी कुछ देशों में बारले टी यानि की जो की चाय का सेवन पूरानी समय से होता आया है जो में काफी नहीं होता है लेकिन हमें काफी अच्छी इनरजी देती है इसके सेवन से हमारा पाचन बेहतर होता है खुन की सफ़ाई होती है चाय बनाने के लिए जो की हलका भून ले फिर इसे उबलते पानी में डाले और बात में च्छान कर पी ले नमबर दो चिकोरी पाउडर चिकोरी का स्वात काफी की तरह थोड़ा करवा होता है इसलिए दूद और खजुर के स्थान पर पीना चाहिए जिन लोगों को काफी की लग चुकी है उनके लिए चिकोरी की चाय बहुत अच्छा विकल्प है यह पाचन को ठीक करता है और आल क्योंकि यह सबसे हलकी और फाइदयमन होती है इसके सेवन से ब्लड प्रिशर मेंटेन रहता है कोलेस्टरॉल कम होता है पाचन अच्छा बना रहता है और थकार और आलेस से पूरी तरह दूर हो जाती है इसमें एंटी ऑक्सिदेंट और एंटी एंजिंग गून होते है इस इसलिए इसे जवान रखने वाली चाय भी कहा जाता है